नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है sought for crypto YouTube channel में। दोस्तों आज इस वीडियो में हम एक नए प्रोजेक्ट के Airdrop के बारे में बात करने वाले हैं। हम बात करने वाले हैं frame network के बारे में, जहां कि हमको इसके टेस्ट नेटवर्क पे टास्क परफॉर्म करने हैं, जिसके बदले हम लोगों को ऑन चेन एक्टिविटी टोकन और इसके कुछ बैजेस मिलने वाले हैं, जो कि हेल्प करेगा इसका Airdrop क्लेम करने में जब इसका Airdrop लॉन्च होगा तब। सारा कुछ स्टेप बाय स्टेप मैं लाइव शो कर रहा हूँ। जो भी मैं यहाँ पे लिंक यूज़ करूँगा, जो वेबसाइट यूज़ करूँगा टेलीग्राम चैनल पे, वो सारा लिंक दे दूंगा और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक होगा, ताकि आप सारा कुछ टास्क इजीली परफॉर्म कर सकें। तो सबसे पहले इस वेबसाइट को ओपन कर लेना है आपको जो है, और मेटामास्क भी साथ में ओपन कर लेना है। मेटामास्क में ओपन कर लेने के बाद जो आपको नेटवर्क है सिपोलिया सेलेक्ट कर लेना है। बहुत सारे नेटवर्क ये है, अगर आप सिपोलिया नेटवर्क में सेलेक्ट करना जानते हैं या फिर इसका जो टेस्ट नेटवर्क का टोकन है ये क्लेम करना जानते हैं तो अच्छी बात है, नहीं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और आई बटन में मैं लिंक दे दूंगा वीडियो का, एक अलग वीडियो का, जिसमें सारा कुछ स्टेप बाय स्टेप बताया हुआ है, आप उसको फॉलो करके सब पूरा कर लेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पे इस वेबसाइट पे वापस आना है। सबसे पहले आपको कनेक्ट वॉलेट पे क्लिक करके मेटामास्क यहाँ पे कनेक्ट कर लेना है, नेक्स्ट करना है, फिर कनेक्ट कर लेना है। इसके बाद जैसे ही आप कनेक्ट करेंगे, यहाँ पे एक नेटवर्क ऐड करने के लिए आपके पास ऑप्शंस आएगा, जो कि फ्रेम टेस्ट नेट के नाम से आएगा। इसको आप अप्रूव कर देंगे। आपका जैसे ही अप्रूव करेंगे, यहाँ पे फ्रेम टेस्ट नेटवर्क पे ये आप स्विच करने के लिए बोलेगा। तो जब भी आप देखेंगे कि हम यहाँ पे अभी सिपोलिया नेटवर्क पे थे, अभी हम यहाँ पे फ्रेम टेस्ट नेटवर्क पे ये ऐड करके यहाँ आ गए हैं। अभी वापस से हमको वाप-, ये जो है सिपोलिया ही ऐड कर लेना है यहाँ पे, मतलब जो सिपोलिया ही सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद वापस से इस वेबसाइट पे आना है। अगर आप इसके रेगुलर अपडेट्स के बारे में जानना चाहते हैं तो इसके ट्विटर को फॉलो कर सकते हैं और इसका डिस्कॉर्ड को ज्वाइन कर सकते हैं इसके होम पेज के थ्रू ही। पहले ब्रिज पे हम क्लिक करेंगे। ब्रिज आपको सबसे पहले अपना जो सिपोलिया नेटवर्क से कुछ इथेरियम को जो है वो आपको frame network पे कर लेना है, ब्रिज कर लेना है, क्योंकि जो भी हम टास्क करेंगे वो frame network पे टास्क कंप्लीट करेंगे। तो टास्क कंप्लीट करने के लिए हम लोगों को ट्रांजैक्शन फी पेमेंट करने के लिए कुछ इथेरियम होने चाहिए। तो हम यहाँ पे 0.1 इथेरियम करके यहाँ पे डिपॉजिट का ऑप्शंस कर लेते हैं। ये जब आप ब्रिज पे जैसे ही क्लिक करेंगे, यहाँ एक्चुअली ऑलरेडी आपका यहाँ कनेक्ट हुआ रहेगा, क्योंकि हम पहले ही किए हुए हैं अपने वॉलेट को कनेक्ट। अगर वॉलेट कनेक्ट नहीं है तो फिर से यहाँ वॉलेट कनेक्ट का ऑप्शन आएगा, कनेक्ट कर लेंगे अपने वॉलेट को। उसके बाद यहाँ डिपॉजिट क्लिक करेंगे। इसके बाद पॉपअप नोटिफिकेशंस जो आएगा वॉलेट की तरफ से, उसमें ट्रांजेक्शन्स को कंफर्म कर लेंगे। थोड़ा समय लगेगा यहाँ पे, हम समय का वेट करेंगे इस ट्रांजेक्शन्स को कंप्लीट होने में। यह जो है वो कंप्लीट हो गया है। अब हम अपने मेटामास्क वॉलेट, वॉलेट में जो है frame network को सेलेक्ट कर लेंगे।
फ्रेम टेस्ट नेट को हम यहाँ सर्च कर लिए और यहाँ पे सेलेक्ट कर लिए। अभी आप देखेंगे कि यहाँ पे 0.1 इथेरियम जो है मेरे पास आगे है frame network पे। वापस से इस वेबसाइट पे आना है, इसको हम कट कर देते हैं। उसके बाद अगर आप विड्रॉ करना चाहते हैं तो यहाँ से विड्रॉ कर सकते हैं। एक ट्रांजैक्शन के लिए आप विड्रॉ कर लीजिए 0.001 हम विड्रॉ कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे विड्रॉ का ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है आपको, ट्रांजैक्शंस कंफर्म कर लेने हैं। यहाँ पे हमको क्वेस्ट पे आना है। क्वेस्ट पे जैसे ही आएंगे आप देखेंगे कि यहाँ पे ब्रिज टू फ्रेम फर्स्ट जो क्वेस्ट है इस पे आप देखेंगे कि इन प्रोग्रेस में है, इस पे आपको क्लिक करेंगे। यहाँ में आप देखेंगे कि यहाँ पे क्लेम बैजेस करके ऑप्शन आ रहा है, तो सिंपल क्लेम बैज पे आप क्लिक करेंगे। की तरफ से जो नोटिफिकेशन आएगा उसमें ट्रांजेक्शन कंफर्म करेंगे। व्यू बैज करके देखेंगे तो यहाँ पे आपका कुछ इस तरह के आ रहा है कि आपका जो वॉलेट एड्रेस है उसमें भी एक बैज है, मतलब बैजेस है यहाँ पे। उसके बाद फिर से हमको क्वेस्ट पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद हमको नेक्स्ट ये जो है इस पे क्लिक कर लेना है, मिंट योर फर्स्ट एनएफटी। से क्या करना है तो सबसे पहले एक्सप्लोरर ओपन कर लेना है। एक्सप्लोरर पे मैं एक contract address यहाँ पे पेस्ट कर रहा हूँ, इसको पेस्ट करके सर्च कर लेना है आपको इसी तरीके से। यहाँ पे जो है contract address मैं टेलीग्राम चैनल पे दे दूंगा और फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा आपको। यहाँ पे जो है स्क्रॉल ऑन करने हैं, यहाँ पे जो है कॉन्ट्रैक्ट पे क्लिक कर लेना है। कॉन्ट्रैक्ट पे क्लिक कर लेने के बाद स्क्रॉल ऑन करना है, यहाँ पे राइट पे क्लिक कर लेना है। राइट पे क्लिक कर लेने के बाद फिर से यहाँ पे कनेक्ट वॉलेट का जो ऑप्शन आ रहा है इसको कनेक्ट कर लेना है। क्लिक करके आप मेटामास्क सेलेक्ट करेंगे, नेक्स्ट कनेक्ट। यहाँ पे आपका वॉलेट एड्रेस कनेक्ट हो गया है, ये आपका वॉलेट एड्रेस यहाँ पे शो होगा। इसके बाद स्क्रॉल ऑन करेंगे थोड़ा सा, इसको यहाँ पे मिंट इस सेकंड वाले जो ऑप्शन है इस पे आना है, इस पे टोकन आईडी में वन लिखना है। इसके बाद आपको राइट पे क्लिक कर लेना है। नोटिफिकेशन जो वॉलेट की तरफ से आएगा उसमें आपको जो है ट्रांजेक्शन कंफर्म कर देना है। कंफर्म करने के बाद थोड़ा सा वेट कर लेना है। यहाँ पे आप देखेंगे कि ट्रांजेक्शन हैज बीन कंफर्म। यहाँ पे व्यू ट्रांजेक्शन डिटेल डिटेल पे आप देख सकते हैं। मैं अगर इस एनएफटी अभी जो हम मिंट किए हैं, अगर मुझे यहाँ पे चाहिए फ्रेम टेस्ट नेटवर्क पे, तो आपको एनएफटी पे क्लिक कर लेना है। इंपोर्ट एनएफटी पे क्लिक करेंगे। इसके बाद जो contract address है उसी को यहाँ पे पेस्ट कर देना है। टोकन आईडी में यहाँ पे वन सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद इंपोर्ट पे क्लिक कर लेना है। वेट कर लेने के बाद आपका जो है एनएफटी यहाँ पे मिंट हुआ रहेगा। वापस से हमको इस जो है फ्रेम वाले वेबसाइट पे आना है। अभी आप देखेंगे कि यहाँ पे क्वेस्ट जो है वो कंप्लीट हो गया है। अगर नहीं कंप्लीट हुआ रहेगा तो रिफ्रेश एलिजिबिलिटी पे क्लिक करेंगे, उसके बाद ये कंप्लीट हुआ रहेगा, फिर क्लेम बैजेस पे क्लिक करेंगे, ट्रांजेक्शन्स कंफर्म कर लेंगे। जो है बैज कंप्लीट क्लेम हो गया है। यहाँ पे व्यू बैजेस पे जब क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे एक के बदले अब दो यहाँ पे शो होगा कि बैजेस आप कंप्लीट किए हुए हैं। वापस से मुझे क्वेस्ट पे आना है, क्लिक करके वापस यहाँ डेलीगेट योर वॉलेट पे क्लिक कर लेना है। इस पे आप क्लिक करेंगे, आपको इस वेबसाइट पे आना है। वेबसाइट पे आने के बाद सबसे पहले आपको वॉलेट यहाँ पे जो है कनेक्ट कर लेने हैं।
उसके बाद स्क्रॉल डाउन करना है, यहाँ पे tap to start using delegate, इस पे आपको क्लिक कर लेना है। डेलीगेट ए वॉलेट और कॉन्ट्रैक्ट और एसेट्स, तो मैं यहाँ पे वॉलेट क्लिक मतलब वॉलेट करूंगा। आप किसी आप अगर आपके पास दूसरा वॉलेट एड्रेस है तो उस पर मतलब कर लेंगे, नहीं तो मैं अपना वॉलेट एड्रेस कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगा या फिर टेलीग्राम चैनल पे दे दूंगा। आप उस वॉलेट एड्रेस पे डेलीगेट कर सकते हैं कुछ अमाउंट। यहाँ पे वॉलेट एड्रेस कॉपी करके पेस्ट कर दिया हुआ हूँ। यहाँ पे उसके बाद डेलीगेट करके ऑप्शन आ रहा है, इस पर क्लिक कर लेंगे। उसके बाद सबमिट डेलीगेशन पे क्लिक करेंगे, वेट करेंगे थोड़ा। की तरफ से जो पॉपअप नोटिफिकेशन आएगा उसमें आप कंफर्म कर देंगे ट्रांजेक्शन्स को। यहाँ पे आप देखेंगे कि डेलीगेशन कंप्लीट हो गया है। आ, यहाँ पे गो टू माई प्रोफाइल पे जा सकते हैं या फिर डेलीगेट अनदर मतलब वॉलेट को कर सकते हैं। तो सिंपल आप यहाँ पे माई प्रोफाइल पे क्लिक कर लेंगे। यहाँ पे आप देखेंगे कि जो भी आपका डेलीगेट हुआ रहेगा ये शो होगा सारा। ये हम पहले ऑल ऑलरेडी पहले से कुछ डेलीगेट किए हुए हैं तो यहाँ शो हो रहा है। तो यहाँ अभी देखेंगे sought for crypto dot ETH करके यहाँ पे आ रहा है, लिमिट वगैरह कुछ यहाँ नहीं शो हो रहा है। इस तरीके से वापस से हमको इस वेबसाइट पे आना है। यहाँ पे हमको रिफ्रेश एलिजिबिलिटी, जैसे अभी यहाँ नहीं शो हो रहा है तो हम रिफ्रेश एलिजिबिलिटी पे क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पे ये क्लेम बैजेस का जो है ऑप्शन इनेबल हो जाएगा, फिर हम इसको क्लेम कर लेंगे। में हम ट्रांजेक्शन्स को कंफर्म कर लेंगे। यहाँ पे बैच को देखना चाहते हैं तो फिर से क्लिक कर सकते हैं, अदरवाइज इसको आप कैंसिल कर सकते हैं यहाँ से। तो मैं कैंसिल कर दे रहा हूँ। आपको यहाँ पे नेक्स्ट जो है doing more with frame revoke and approval करके इस पे क्लिक कर लेना है। इस पे क्लिक सिंपल इस वेबसाइट पे आना है, अपना वॉलेट को कनेक्ट करना है। इसके बाद वापस से आपको एक्सप्लोरर वाले पेज पेज पे आना है। एक्सप्लोरर वाले पेज पे आने के बाद यहाँ पे जो फिफ्थ नंबर का ऑप्शन है सेट अप्रूवल फॉर ऑल, इस पे क्लिक कर लेना है। यहाँ पे एड्रेस पे इस contract address को पेस्ट कर देना है। यहाँ पे ट्रू लिख देना है। ट्रू लिखने के बाद यहाँ पे राइट का ऑप्शन पे क्लिक करके ट्रांजेक्शन्स को यहाँ पे कंफर्म कर देना है। आप यहाँ पे देखेंगे कि allow access to and transfer of all NFT from this collection, इस पे आप क्लिक कंफर्म कर देना है। यहाँ पे ये सब रेड मार्किंग दिखा रहा है क्योंकि आपको यहाँ पे एडुकेट किया जा रहा है कि आप कैसे अप्रूव करेंगे और कैसे फिर इसको रिवोक करेंगे अप्रूवल को। तो आप यहाँ पे पहले अप्रूव कर देंगे। जैसे ये ट्रांजेक्शन्स कंफर्म हो जाएगा, वापस से आपको इस वेबसाइट पे आना है, इसको थोड़ा सा रिफ्रेश कर लेना है आपको। रिफ्रेश करेंगे तो देखेंगे कि कुछ इस तरह का यहाँ पे ऑप्शन हो रहा है कि फ्रेम टेस्टनेट जो है इसका एनएफटी के लिए आप जो है अप्रूव किए हैं। इसको आप यहाँ पे सबसे पहले रिवोक पे क्लिक करेंगे। रिवोक पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो भी आपका नोटिफिकेशन आएगा वॉलेट की तरफ से ट्रांजेक्शन्स के लिए, यहाँ पे आप कंफर्म कर देंगे। यहाँ पे कह रहा है कि revoke permission to access and transfer all your NFT from this collection. यहाँ पे हम जो भी इसको एक्सेसिबिलिटी दिए थे उसको हम रिवोक कर ले रहे हैं। यहाँ ट्रांजेक्शन्स कंफर्म कर देने हैं आपको। वापस से हमको इस वेबसाइट पे आना है। यहाँ पे थोड़े सी आ, मतलब रिफ्रेश एलिजिबिलिटी पे क्लिक कर लेना है। क्लेम बैजेस का जो है क्लिकेबल हो जाएगा, ये एक्टिवेट हो जाएगा बटन। की तरफ से जो भी ट्रांजेक्शन्स के लिए पॉपअप नोटिफिकेशंस आएगा उसमें ट्रांजेक्शन्स कंप्लीट कर लेंगे। यहाँ पे आप यहाँ देखेंगे कि सारा हम टास्क जो है वो कंप्लीट कर लिए हैं। आप यहाँ पे देख पाएंगे कि 65 आउट ऑफ 100 एक्सपीरियंस हम गेन कर लिए हैं। इस तरह का सारा यहाँ पे बैजेज अभी शो हो रहा है। तो अभी के लिए जो है क्वेस्ट इतना ही है। फ्यूचर में अभी कुछ भी अपडेट्स आएगा तो मैं टेलीग्राम चैनल पे और ट्विटर पे अपडेट कर दूंगा, या खुद भी ट्विटर हैंडल इसका आप फॉलो कर सकते हैं, वहाँ से कुछ अपडेट्स मिलेगा आपको खुद खुद से भी। तो उम्मीद है कि आप सारा कुछ स्टेप बाय स्टेप समझ पाए हैं। अगर अभी भी कुछ क्यूरीज है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पर्सनल व्हाट्सएप नंबर होगा, आप वहां पे मैसेज कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।